चलिए आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ये एक transformer है। यहाँ हम देख लेते हैं, यह 12-0-12 का transformer है। ये देखिए 2 एम्पियर का, यहाँ इसमें लिखा हुआ है 2 एम्पियर 12-0-12, यानी इस transformer के द्वारा हमको 12 वोल्ट या 24 वोल्ट प्राप्त हो जाएगी। ये देखिए 12 वोल्ट इधर से, 12 वोल्ट इधर से और बीच में 0 है। यदि आपको 12 वोल्टेज प्राप्त करना है तो 0 वाला एक वायर और एक 12 वोल्ट साइड का वायर उठा करके आप 12 वोल्ट ले सकते हैं। यदि आपको 24 वोल्ट की आवश्यकता है तो एक वायर यहाँ से और एक वायर यहाँ से, 12 दूना 24 वोल्टेज आपको मिल जाएगा। इसको खोल करके हम देख लेते हैं। यह जो transformer है यह step down transformer है, यानी वोल्टेज को ड्रॉप करेगा, यानी वोल्टेज को कम करेगा, डाउन करेगा। ठीक है, यदि आप जितने वोल्टेज इसमें दिए रहेंगे, देखिए इसमें एक साइड में दो वायर ये रेड कलर के दिख रहे हैं और एक साइड में तीन वायर रेड कलर के दिख रहे हैं। इस साइड में किसी किसी transformer में दो ही वायर निकले होते हैं, लेकिन जिस साइड में आपको रेड वायर दिखेगा यह यहाँ से सप्लाई को इनपुट किया जाता है, यानी यहाँ से करंट आप देंगे तो इधर करंट का जो वोल्टेज होगा वो डाउन होकर के इधर मिल जाएगा। जो रेड कलर के वायर हैं यहाँ से हम 220 वोल्ट की सप्लाई को देते हैं और इधर हमको 24 वोल्ट या 12 वोल्ट मिल जाता है। तीन वायर जिसमें होते हैं उसमें दो सप्लाई आप प्राप्त कर सकते हैं, दो प्रकार के वोल्टेज आप प्राप्त कर सकते हैं, एक तो 12 वोल्टेज और दूसरा 24 वोल्टेज। लेकिन किसी transformer में केवल दो ही वायर निकले होते हैं, उसमें आप या तो 12 प्राप्त कर सकते हैं या तो 24 प्राप्त कर सकते हैं। इसको थोड़ा इधर से देख लीजिए, यहाँ देखिए 12-0-12 लिखा हुआ है, इसमें तीन वायर हैं, एक इधर वाला 12 वोल्टेज देगा और इधर वाला भी 12 वोल्टेज देगा, बीच वाला 0 का वायर है। यहाँ से यदि आप चाह रहे हैं इधर से 12 वोल्टेज लेंगे और 0 पे लगा देंगे तो आपको 12 वोल्टेज मिल जाएगा। लेकिन यदि आपको कभी कभार 24 वोल्टेज की आवश्यकता है तो आप ये वाला वायर को या तो कट कर देंगे या फिर इसको मोड़ करके यहीं पे कहीं टेप लगा के बांध देंगे। इससे हम इन दोनों वायरों से 24 वोल्टेज ले लेंगे। यहाँ से आपको 24 वोल्टेज मिल जाएगा। इसमें दो प्रकार की वाइंडिंग की जाती है। इधर से जो करंट दिया जाता है उसको ये डाउन कर देता है, यानी यदि 220 वोल्टेज दे रहे हैं तो जितने पे इस transformer की बाइंडिंग हुई रहती है, यानी 12 वोल्टेज इधर मिलेगा या 24 वोल्टेज मिलेगा। इधर और इधर यानी पीली वायरों पे कनेक्ट करेंगे, यहाँ से आपको 24 वोल्टेज मिल जाएगा। यदि आप इन दो वायरों को ले लेते हैं तो 12 वोल्टेज मिलेगा, या तो फिर इन दो वायरों को ले लेंगे, इसमें भी 12 वोल्टेज ही मिलेगा। ध्यान रखिएगा कि इधर से जो आप सप्लाई दे रहे हैं उसी का इधर प्राप्त होगा, केवल वोल्टेज डाउन हो जाएगा। यदि आप इधर से एसी सप्लाई दे रहे हैं तो इधर भी आपको एसी ही सप्लाई मिलेगी, डीसी नहीं मिलेगी। किसी किसी भाई को ये डाउट रहता है कि आप इधर से एसी सप्लाई दे रहे हैं तो इधर से डीसी सप्लाई मिलती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। डीसी सप्लाई लेने के लिए यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर बना करके, यानी डायोड का ब्रिज रेक्टिफायर बना करके एसी से डीसी में कन्वर्ट करते हैं, तब डीसी सप्लाई मिलती है। लेकिन transformer डीसी नहीं देता है, एसी देता है, केवल वोल्टेज डाउन करके देता है। इधर से आप सप्लाई देंगे 220 वोल्ट तो इधर 12 वोल्ट या 24 वोल्ट सप्लाई प्राप्त होगी, लेकिन 12 वोल्ट या 24 वोल्ट जो सप्लाई रहेगी वह एसी सप्लाई रहेगी। इसको डीसी में कन्वर्ट करने के लिए डायोड का आपको ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ेगा, तभी आपको डीसी सप्लाई मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। तो इस तरह से कुछ रही इसकी transformer की जानकारी। यदि ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों में शेयर और लाइक कमेंट ज़रूर करें। इधर से आपको इनपुट देना है, इधर से आपको आउटपुट मिलेगा। यह transformer step down transformer है। इसमें वोल्टेज इधर से आप देंगे तो इधर वोल्टेज डाउन होकर के मिलेगा। ध्यान रहे, स्टेप डाउन और स्टेप अप दो ही प्रकार के transformer होते हैं। स्टेप डाउन वाला वोल्टेज को डाउन करता है, स्टेप अप वाला transformer वोल्टेज को अप करता है, यानी वोल्टेज को बढ़ाता है। लेकिन ये वोल्टेज को डाउन करने वाला यानी स्टेप डाउन transformer है। इसकी दो वाइंडिंग होती हैं, एक इधर से प्राइमरी वाइंडिंग होती है और एक सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। प्राइमरी वाइंडिंग में जब एसी सप्लाई देंगे तो यही सप्लाई मैग्नेटिक फ्लक्स यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है। इसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के कारण दूसरी वाइंडिंग में जो होता है तो वोल्टेज उत्पन्न होता है और वह वोल्टेज डाउन वोल्टेज उत्पन्न होता है, जिसको इन वायरों की सहायता से हम प्राप्त कर लेते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, इसी तरह से वीडियो पाने के लिए।